Hello friends, Divine Lights Association team के word of the day segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये सेगमेंट और वो भी हँसते और मुस्कुराते हुए। हम्म तो आज का जो नया वर्ड हम सीख रहे हैं वो है बड़ा छोटा सा वर्ड और ये है glee. G L double E, G for goat, L for Lucknow, E for eagle and again E for eagle, glee. ठीक है, ग्ली का मतलब होता है अत्यधिक हर्ष, उल्लास और उत्साह। क्या होता है? अत्यधिक हर्ष, उल्लास और उत्साह। <laughs> चलिए अब हम आपको इस शब्द का सिनोनिम्स यानी पर्यायवाची बताते हैं, ठीक है, अलॉन्ग विथ स्पेलिंग्स। अच्छा, पहला सिनोनिम है डिलाइट। बताओ डी की spelling, D light, very good, D E D light, L I G H T. तो D E L I G H T क्या हो गया? Delight. Next, exhilaration, E X H I L E R A T I O N, exhilaration. Next है pleasure, pleasure, P L E A S U R E, pleasure. ठीक है, बिल्कुल ठीक बताया आप लोगों ने। चलिए अब हम एंटोनिम्स यानी विलोम शब्द पे एंटर कर गए हैं। सो, पहला एंटोनिम है अनहैप्पीनेस। बताइए। Very good, U N H A double P I N E double S, unhappiness. Next है सॉरो, सोर रो, बताओ। Very good, S O R R O W, बिल्कुल ठीक, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है मिजरी, बताइए misery. Very good, M I S E R Y, misery, बिल्कुल ठीक बोला आपने। चलिए अब हम कुछ इस शब्द से सेंटेंसेस बनाते हैं। पहला सेंटेंस होगा, the children laughed with glee at the clown's antics. मतलब कि जोकर की हरकतों पर बच्चे अत्यधिक हर्ष और उल्लास के साथ हंसे। ठीक है, क्लाउन्स एंटीक्स मतलब जोकर, क्लाउन्स मतलब जोकर, एंटीक्स मतलब हरकत, A N T I C S. ठीक है, clown C L O W N, clown मतलब जोकर। ठीक है, antics A N T I C S हरकत। ठीक है, तो जोकर की हरकत पर बच्चे बहुत हर्षोल्लास के साथ हंसे। ठीक है, नेक्स्ट, Reena chortled with glee at the news. मतलब कि जब रीना खबरें सुन रही थी तो उस टाइम पे वो झूम रही थी, है ना, बहुत हर्ष खुशी से झूम रही थी रीना, ठीक। Chortle, C H O R T L E, chortle, ठीक है, चॉर्टल मतलब झूमना, ठीक। नेक्स्ट देखो, Girish was a charming mixture of glum and glee. मतलब गिरीश चमक और उल्लास का बेहद आकर्षक मिश्रण है, ठीक। यथा वॉज है ना, तो गिरीश चमक और उल्लास का बेहद आकर्षक मिश्रण था, ठीक। Next, there was much glee among journalists over the leaked letter. There was much glee among journalists over the leaked letter. मतलब जो पत्र लीक हुआ है उसको लेकर के जो पत्रकार हैं उनमें हर्ष और उल्लास का माहौल है। जो चिट्ठी लीक हुई बाहर आई, जिसे बाहर नहीं आने देने की रणनीति थी जिसकी भी रही होगी, वो लेटर जब बाहर आया तो पत्रकारों के बीच कैसा माहौल हो गया। हाँ भाई, हर्ष उल्लास का माहौल। <laughs> चलिए इसी पे मिठाई बंटवा दी जाए। ओके चलिए, नहीं नहीं, अच्छा कुछ लोग ऐसे हैं मिठाई नहीं खाते हैं तो आपके लिए नमकीन दे दिया जाएगा कोई अच्छी सी डिश, ठीक, परेशान मत होइए। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। Prabha was rubbing her hands together with glee. Prabha was rubbing her hands together with glee. मतलब प्रभा हर्ष और उल्लास से अपने हाथ रगड़ रही थी, है ना। इतना हर्ष और उल्लास में डूबी हुई थी वो कि अपना हाथ को रगड़ रही थी एक साथ, ठीक। Next, satisfaction, even glee at this initial success was, however, soon succeeded by doubts about what to do next. मतलब कि हम लोग जब सफल होते हैं तो हम लोग अत्यधिक हर्ष और उल्लास से झूमने लगते हैं। लेकिन इसके बाद क्या होता है? इसके बाद यही हर्ष और उल्लास हमारा इस डाउट में बदल जाता है कि हम आगे क्या करें। हाँ जी, सबके साथ होता है होता है कि नहीं होता है? चलिए तो दोस्तों, इसी सेंटेंस के साथ हमारा ये सेगमेंट भी यहीं पर हो गया समाप्त। <laughs> हम आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे इस सेगमेंट की समाप्ति पर कि भाई एंजॉय कीजिए इस सेगमेंट को, साथ में हर्ष और उल्लास के साथ झूमिए हर सेगमेंट को पढ़ करके, ताकि आपको याद भी हो जाए और साथ में आपको काम करने की, जो भी आप काम करना चाहते हैं उसके लिए एनर्जी भी मिले, ठीक? तो दोस्तों, इसी बात के साथ हम आप सभी को एक बार फिर कहना चाहेंगे, दिल से पूरे डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से प्यार भरा नमस्कार।